डॉक्टर स्टीफन स्ट्रेंज मर चुका था और इसी दौरान बहुत सारे हादसे हुए। उसकी वाइफ क्लिया स्ट्रेंज ने अर्थ के सोर्सर सुप्रीम का मेंटल लिया। दूसरे मिस्टिकल डायमेंशन से रेफ्यूजीज आकर अर्थ पर रहने लगे। शील्ड के रेवेनेंट सीक्रेट डिवीज़न वैन ने मुर्दों को ज़िंदा किया और आखिर में क्लिया ने उन्हें हरा दिया और अब डॉक्टर स्ट्रेंज वापस आ चुका है। डॉक्टर स्ट्रेंज के एपिसोड वन में हम देख सकते हैं क्लिया और स्ट्रेंज को। वो दोनों आपस में बात कर रहे हैं। डॉक्टर कहता है कि मैं वापस आ चुका हूँ, लेकिन अभी भी मुझे कुछ भूलना नहीं है। मेरे पास बहुत सारी ड्यूटीज़ हैं, जैसे कि सोर्सर सुप्रीम की। वो अपनी रिटर्न के बाद अपने दिनों के बारे में बता रहा है, जैसे मंडे को वो स्पाइडरमैन से मिला, जहाँ स्पाइडरमैन बताता है कि वहाँ पर एक डीमन है जो कि थ्री गार्ड का गेम खेलता है और वो सोल्स का सौदा करता है, जिसके बाद डॉक्टर स्ट्रेंज उससे डील करता है। देन वो ट्यूसडे की बात करता है, जब वो मेयर ल्यूक केज के पास जाता है, ल्यूक केज उसे कहता है कि ये मैनहट्टन की वारलोड कौन है। स्ट्रेंज उसे बताता है, आप शायद क्लिया की बात कर रहे हैं, कोई नहीं मैं उसे देख लूँगा। Then mayor cage कहता है कि यहाँ पर एल्व्स, ट्रोल्स और बहुत सारे ऐसे डीमन हैं जो मुझे झूठा राजा बोल रहे हैं। Then strange उनसे भी डील कर लेता है। देन बात आती है वेंसडे की। वेंसडे को स्ट्रेंज ब्लैक कैट से डील करता है, उसके ड्रैगन को फीड करता है और उसे वहाँ से निकाल लेता है। नेक्स्ट डे थर्सडे को स्ट्रेंज डॉक्टर डूम के पास जाता है, जहाँ वो पता लगाता है कि उसकी मौत के बाद डॉक्टर डूम सैंक्टम सैंक्टोरम में आया था। इस पर डॉक्टर स्ट्रेंज उसे वार्निंग देते हैं कि विक्टर, अगर तुमने ऐसा कभी करने की कोशिश की तो मैं भूल जाऊँगा कि मैं एक डॉक्टर भी हूँ और तुम्हें इस पर बहुत ही ज्यादा पछतावा होगा। नेक्स्ट फ्राइडे की बात कर लेते हैं, जहाँ स्ट्रेंज डेयरडेविल से बात कर रहा है। डेयरडेविल कहता है यहाँ पर एक गार्बेज मॉन्स्टर है और इस पर एक्सोर्सिज्म काम नहीं कर रहा। देन स्ट्रेंज कहता है मैं वहाँ पर नहीं आ सकता, लेकिन मैं किसी को भेज सकता हूँ। इस पर स्ट्रेंज क्लिया को भेजता है। देन सैटरडे को हम देखते हैं क्लिया और स्ट्रेंज को, वो दोनों आराम से बैठे हुए हैं और स्ट्रेंज कहता है कि मैं अभी अभी अपनी कब्र से वापस आया हूँ और अगर मैं रोज ऐसे ही काम करता रहा तो मैं वापस अपनी कब्र में ही चला जाऊंगा, इसलिए सैटरडे को हम रेस्ट कर सकते हैं। फिर हम देखते हैं संडे को स्ट्रेंज और क्लिया जा रहे हैं। स्ट्रेंज कहता है कि मेरा काम कभी खत्म नहीं होता और वो कहता है कि यूके गवर्नमेंट वारलोर्ड एगमोन के साथ एक सौदा कर रही है। कलुमे इसके रेफ्यूजीज जो कि वहाँ डिस्ट्रक्शन से पहले आ गए थे, अब उन्हें एगमोन के रियाम में भेजा जा रहा है, जो कि पर्पल डायमेंशन में है गोबी डिजर्ट के अंदर। फिर हम देखते हैं सोल्जर्स एक पोर्टल के थ्रू रेफ्यूजीज को भेज रहे हैं। क्लिया वहाँ पर जाकर गुस्सा होती है, तुम आखिर ये क्या कर रहे हो, क्या अर्थ पर रेफ्यूजीज को इस तरह ट्रीट किया जाता है? जिस पर सोल्जर कहता है ये मेरा काम है और मैं इसके अलावा कुछ और नहीं कर सकता। पर क्लिया कहती है तुम उसे वारलोर्ड एगमोन के पास भेज रहे हो, तुम्हें पता है पोर्टल के उस पार उनके साथ क्या होगा। इस पर वो सोल्जर कहता है तो आखिर आप क्या चाहते हैं, हम इनके साथ क्या करें। इस पर स्ट्रेंज अपने बैट्स को कहता है, वो एक्सपेल करता है और उन सबको अपने सैंक्टम में पहुंचा देता है। इस पर क्लिया कहती है स्ट्रेंज इनमें से बहुत सारे पहले ही पोर्टल के पार जा चुके हैं। इस पर क्लिया कहती है हम आगामोन की डोमेन में जा रहे हैं। और वो वहाँ पहुँचते हैं, तब वहाँ पर सोल्जर्स कहते हैं इन्वेडर्स, और उन पर हमला कर देते हैं। और वहाँ पर आगामोन आ जाता है और वो कहता है कि आखिर तुम किसके दम पर ये कर रही हो, तुम्हारी मॉम उमर या तुम्हारे अंकल डोरमामू या तुम्हारे बेवकूफ हस्बैंड के दम पर। इस पर क्लिया कहती है मैं तुम्हें अच्छी तरह से जानती हूँ आगामोन, तुम यहाँ पर इस तरह कब्जा नहीं कर सकते। एगामोन कहता है क्या तुम मेरे साथ मजाक कर रही हो? पर क्लिया कहती है क्या तुम्हें मैं कोई कॉमेडियन लग रही हूँ? तभी हम स्ट्रेंज को देखते हैं, वो कहता है बहुत हो गया आगामोन, तुम भले ही पर्पल डायमेंशन के सोर्सर सुप्रीम हो, लेकिन मैं अर्थ का सोर्सर सुप्रीम हूँ और क्लिया डार्क डायमेंशन की, तो क्या तुम हमें टेस्ट कर रहे हो? तो मैं तुम्हें बता दूं इसका नतीजा अच्छा नहीं होगा। इस पर एगामोन कहता है ओके ठीक है, उन्हें ले जाओ। इस पर एगामोन कहता है तुम अच्छे लग रहे हो स्ट्रेंज, सरप्राइजिंगली। इस पर स्ट्रेंज कहता है कि मैंने तुम्हें माफ कर दिया, लेकिन मैं भूला नहीं हूँ एगामोन, तुम्हारा मेरे मर्डर में हाथ था। इस पर एगामोन कहता है तुम मुझ पर अपने मर्डर का चार्ज लगा रहे हो, लेकिन तुम तो मेरे सामने जिंदा खड़े हो। इस पर स्ट्रेंज कहता है कि मैंने तुम्हें माफ कर दिया, लेकिन मैं भूला नहीं हूँ। इस पर एगामोन उनमें से एक रेफ्यूजी को मार देता है और कहता है कि तुम दोनों ये याद रखना, ये मेरी डोमेन है। इस पर क्लिया चिल्लाती है तुमने उसे मेरे सामने मार दिया। इस पर स्ट्रेंज कहता है आगामोन का इंसाफ होगा। इस पर क्लिया कहती है मेरे हस्बैंड ने मुझे अभी रोक लिया, नहीं तो तुम्हें अभी मैं बता देती। जिस पर आगामोन कहता है good bye Strange and doctor Strange, और अगली बार तुम जब भी मेरे डोमेन में आओ तो उससे पहले मुझे बता देना। Then strange और क्लिया वहां से चले जाते हैं। Then हम स्ट्रेंज और क्लिया को सैंक्टम में देखते हैं। क्लिया कहती है हमें उसे सबक सिखाना था, खून के बदले खून, उसने हमारे सामने एक रेफ्यूजी को मार दिया। इस पर स्ट्रेंज कहता है क्लिया मैं एक डॉक्टर हूँ, कोई वारलॉर्ड नहीं, और ये हमारी दुनिया है, ये तुम्हारा डार्क डायमेंशन नहीं है, हम यहाँ ऐसे नहीं कर सकते। Then strange कहता है कि वो मुझसे गुस्सा है, मैं कोई ब्लेड ऑफ वेंजेंस नहीं हूँ। तभी एक रेफ्यूजी उसे वो रिंगिंग बॉल दिखाती है जिसमें हम शी हल्क को देख सकते हैं। शी हल्क स्ट्रेंज से कहती है हमें आपकी मदद चाहिए। Then हम नेक्स्ट मंडे को देखते हैं एगामोन का थ्रोन रूम। तभी वहां पर कोई इन्वेड करता है और एगामोन कहता है ये दुस्साहस सहा नहीं जाएगा, कौन हो, सामने आओ, मैं पर्पल डायमेंशन का वारलॉर्ड हूँ, सामने आओ। तभी आगामोन हैरान रह जाता है और वो कहता है रुको रुको स्ट्रेंज। और तभी वहां पर अजीब सी रोशनी होती है और सब कुछ गायब हो जाता है। आगे हम देखते हैं बर्मिंघम स्काईज में डॉक्टर जी का साइको चैपलिन। हम यहाँ डॉक्टर जी को देख सकते हैं। यहाँ पर वैंड की डायरेक्टर पेंडोरा पीटर्स और वोंग है और हम वोंग को सुन सकते हैं कि मैंने तय किया है मैं स्ट्रेंज और क्लिया को कुछ प्राइवेसी दूंगा और इसलिए मैं पीटर्स के साथ आ गया और खुद को बिजी रख रहा हूँ। और अब वैंड में सिर्फ हम दो ही हैं, लेकिन वैंड तो चला गया, उसकी प्रॉब्लम्स अभी भी यहीं पर है, जैसे कि डॉक्टर जी वो स्टीफन का दुश्मन है। तभी वोंग कहता है कि हम तुम्हारे साथ वो नहीं करने वाले, अब वैंड बदल चुका है, हम तुम्हें सजा नहीं देंगे।
अगर अब वैंड नया बन चुका है तो इसके नियम भी नए होने चाहिए। तो क्या कहते हो, क्या तुम वैंड के नए एजेंट बनने को तैयार हो? Then हम देखते हैं वैंड का मोबाइल हेडक्वार्टर एथेना। इस पर पेंडोरा कहती है, मैंने तुमसे ये एक्सपेक्ट नहीं किया था वोंग। इस पर वोंग कहता है, उसका तरीका गलत है, उसके इरादे नहीं, और वैसे भी वैंड में हम सिर्फ अब तीन ही हुए हैं। पर डॉक्टर जी कहता है, हम हमेशा फाइट कर रहे थे और अपनी एनर्जी वेस्ट कर रहे थे। तभी पेंडोरा कहती है, एक मिनट रुको, मेरी क्रिस्टल बॉल रिंग कर रही है। पेंडोरा बताती है कि ये एगमोन के पैलेस से है, जो कि एक इन्फॉर्मेंट है, लेकिन वो हमें क्या दिखाना चाहता है। तभी वोंग, डॉक्टर जी और पेंडोरा उस बॉल में देखते हैं और हमें दिखता है कि एगमोन का सर उसके धड़ से अलग हो चुका है। और पेंडोरा कहती है कि ये बहुत ही ज्यादा ड्रामा क्रिएट होने वाला है। और यहीं पर डॉक्टर स्ट्रेंज का पहला एपिसोड खत्म हो जाता है।